Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट youtube ads Remarketing, ठीक है, कि कैसे आप youtube ads के ऊपर Remarketing कर सकते हो। सो आई एम श्योर अभी तक आप लोगों को Remarketing के बारे में तो पता ही है कि Remarketing क्या होती है, कैसे काम करती है। आई एम श्योर आप में से ज्यादातर लोगों ने फेसबुक एड्स के कोर्स में एनरोल किया होगा और वहां पे मैंने डिटेल में बात की है कि Remarketing क्या होती है। तो सबसे पहले youtube ads में कितने टाइप की Remarketing हो सकती है। पहली, कोई आपके वेबसाइट पे आया और आप उसे Remarketing कहां करना चाहते हो, यूट्यूब के ऊपर। परफेक्ट। कौन सी Remarketing? कोई आपके वेबसाइट पे आया और आप रीमार्केट कहां करना चाहते हो उसको, यूट्यूब के ऊपर। ये Remarketing हो सकती है, राइट, बहुत ही सिंपल। दूसरी Remarketing क्या हो सकती है, किसी ने आपकी यूट्यूब वीडियो देखी और आप उसे रीमार्केट कहां करना चाहते हो, अगेन यूट्यूब के ऊपर। ठीक है, तो ये दोनों Remarketing आराम से यूट्यूब के ऊपर हो सकती है। कोई आपके वेबसाइट पे आया हो और उसको आप रीमार्केट कहां कर रहे हो, यूट्यूब के ऊपर। दूसरी चीज, कोई आपकी यूट्यूब वीडियो देखे और उसे रीमार्केट कहां कर रहे हो, अपने वेबसाइट के ऊपर। ठीक है, अब पहले हम बात करते हैं पहले सिचुएशन की, दैट इज कोई आपके वेबसाइट पे आया हो और आप उसको रीमार्केट कहां करना चाहते हो, यूट्यूब के ऊपर। कोई कहां आया हो आपके वेबसाइट पे और आप उसे Remarketing करना चाहते हैं ऑन यूट्यूब। तो देखो, अगर आप ऐसा करना चाहते हो तो आप बिल्कुल कर सकते हो। इसमें क्या-क्या चीजें हैं, सबसे पहले तो आपके वेबसाइट पे क्या होना चाहिए, या तो गूगल एनालिटिक्स या फिर google ads का Remarketing टैग। ठीक है, दूसरी चीज क्या होनी चाहिए, दूसरी चीज होनी चाहिए आपको बनानी पड़ेगी ऑडियंस सेटअप। ये कहां करना पड़ेगा, या तो गूगल के एड्स के अंदर या फिर गूगल एनालिटिक्स के अंदर।
अगेन, अगर आप गूगल एनालिटिक्स के थ्रू कर रहे हो काम, अगर आप कर रहे हो काम through Google Analytics, then Google Analytics और Google Ads का इंटीग्रेशन भी जरूरी है। ठीक है, अगर आप ये सारा काम थ्रू गूगल एनालिटिक्स करना चाहते हो तो गूगल एनालिटिक्स और Google Ads का इंटीग्रेशन होना जरूरी है। चौथी चीज, आपके पास यूट्यूब चैनल होनी चाहिए। पांचवी चीज, आपका यूट्यूब चैनल और Google Ads का इंटीग्रेशन होना चाहिए। ये कैसे होता है ये आप ऑलरेडी ये सारी चीजें मैं आपको पहले वीडियोस में समझा चुका हूं। तो ये सारी चीजें करने के बाद आप क्या कर सकते हो, Remarketing एड रन कर सकते हो। ठीक है, वेबसाइट पे कोई आया और उसे ऐड कहां दिखाना चाहते हो, यूट्यूब के ऊपर, तो ये ये काम आपको करने पड़ेंगे। ठीक है, अगली चीज, किसी ने आपकी यूट्यूब वीडियो देखी, ठीक है, किसी ने क्या देखा, आपकी यूट्यूब वीडियो, किसी ने आपकी देखी यूट्यूब वीडियो और आप इसे रीमार्केट करना चाहते हैं कहां पे, यूट्यूब पे। तो अब इसमें क्या-क्या कंडीशन है ये देखते हैं। चलो, तो इसके लिए जरूरी है सबसे पहले चीज आपका यूट्यूब और Google Ads का इंटीग्रेशन। ये कैसा होता है मैं आपको ऑलरेडी एक पीछे वीडियो में बता चुका हूं। दूसरी चीज, आपको क्रिएट करनी है audience, audience creation in AdWords. ठीक है, ये दूसरी चीज हो गई। और तीसरी चीज फाइनली आपकी क्या है, एड क्रिएशन। बहुत ही आसान। ठीक है, अब ये कैसे करेंगे चलो देखते हैं। सबसे पहला, जैसे ये वीडियो है मेरे पास, है ना, सपोज अब मैं क्या चाहता हूं कि जो भी मेरी ये वीडियो देखे उसे मैं रीमार्केट करना चाहता हूं। फेयर इनफ। तो वापस आते हैं एडवर्ड में, जाते हैं टूल्स एंड सेटिंग्स में और हम जाते हैं ऑडियंस मैनेजर में। ठीक है जी, ऑडियंस मैनेजर।
और Remarketing पे जाते हैं और यहाँ पे करते हैं प्लस, और यहाँ पे देखो एक ऑप्शन है यूट्यूब यूजर्स, यूट्यूब यूजर्स, आप जाओ यूट्यूब यूजर्स और यहाँ पे ऑडियंस का नाम लिख दो। ये मेरी वीडियो का नाम क्या है, वीडियो 3, तो मैं यहाँ नाम क्या लिख देता हूं, मैं यहाँ पे नाम लिख देता हूं people who have watched video 3, ठीक है, people who have watched video 3। और यहां से इसका करो कॉपी लिंक और लिस्ट मेंबर किसको आप दिखाना चाहते हो, तो देखो यहाँ पे बड़े सारे ऑप्शन है। Viewed any video from a channel, अगर किसी ने आपके चैनल से कोई भी वीडियो देखी तो उसे दिखाना चाहते हो। दूसरा व्यूड सर्टन वीडियोस, अगर लोगों ने कोई सर्टन कोई पर्टिकुलर वीडियो देखी है तो उसे दिखाना चाहते हो। तीसरा viewed any video as an ad from your channel, आपके चैनल से कोई भी वीडियो देखी है एज एन एड। चौथी viewed certain videos as ads, कुछ वीडियोस को एज एन एड देखा हो, right. Subscribe to a channel, अगर आपके चैनल को किसी ने सब्सक्राइब किया है तो आप उसको रीमार्केट कर सकते हो। विजिटेड अ चैनल पेज, तो जो आपका चैनल का पेज होता है ना, अगर किसी ने उसे विजिट किया तो उसको भी आप रीमार्केट कर सकते हो। Then liked any video from a channel, आपने जो यूट्यूब चैनल है आपका, आपके चैनल से कोई भी वीडियो अगर किसी ने लाइक की है तो आप उसे भी ऐड दिखा सकते हो। Then added any video from a channel to a playlist, अगर आपके चैनल से किसी भी वीडियो को प्लेलिस्ट में ऐड किया है किसी ने तो उसे भी ऐड दिखा सकते हो। लास्ट है shared any video from a channel, अगर आपके चैनल से किसी ने कोई भी वीडियो शेयर की तो आप उसे भी ऐड दिखाना चाहते दिखा सकते हो, राइट। तो मैं अभी करता हूं व्यूड सर्टेन वीडियोस, और कौन सी वीडियो, तो लिंक कॉपी किया हुआ है, यहाँ पे लिंक करते हैं पेस्ट, ये रहा वीडियो 3। प्रीफिल ऑप्शन, क्या करना है कि जो अभी आप क्या चाहते हो, start with an empty list. अगर आप start with an empty list लोगे तो ये जो आपकी ऑडियंस है जीरो से स्टार्ट होगी, आज से स्टार्ट होगी, जो पीछे का डेटा है वो नहीं आएगा। मैं कर देता हूं अगर पहला option which is pre fill list with people who have watched the rules within past 30 days, अगर मैं इसे सेलेक्ट करता हूं तो पास्ट 30 डेज में जितने लोगों ने मेरी ये वीडियो देखी है वो इस लिस्ट का पार्ट बन जाएंगे। तो मैं कर देता हूं पहला ऑप्शन, फिल कर देते हैं past 30 days. Then membership duration, कि अगर कोई भी मेरी इस लिस्ट में आ जाए, इस ऑडियंस में आ जाए तो कितने दिन तक इस ऑडियंस का पार्ट रहेगा, तो मैं कर देता हूं 540 दिन, बिल्कुल सिंपल। और इसे कर देते हैं क्रिएट।
ठीक है, आ गया people who have watched video 3। अब मुझे इनको रीमार्केट करना है, तो देखो रीमार्केट करना बहुत ईजी है, ठीक है। क्या करोगे, सिंपल जैसे नॉर्मल एड बनाते हो वो एड आप बना लोगे, create a campaign without a goal, आप ले लोगे वीडियो, आप यहाँ से ले लोगे फर्स्ट ऑप्शन। अगर, अगर, अगर आपको नॉन स्किपेबल इन स्ट्रीम चलानी है तो आप दूसरा ऑप्शन ले लोगे, है ना। जस्ट करना क्या है आपको Remarketing करने के लिए, आपको आना है यहाँ ऑडियंसेस के अंदर, देखो कितना इजी है, आपको जाना है ब्राउज के अंदर, आपको जाना है यार है ना Remarketing एंड सिमिलर ऑडियंसेस, आपको जाना है Remarketing के अंदर, देन ऑप्शन है देखो यूट्यूब यूजर्स, आपको जाना है यूट्यूब यूजर्स, और ये रहा people who have watched video 3, इसको कर लेना है सेलेक्ट। अब इसको आपकी एड दिखेगी, बहुत ही सिंपल। और बाकी आप नॉर्मल जैसे एड बनाते हो वैसे बना लोगे, ठीक है, है ना इजी। अब दूसरी चीज, दूसरी चीज क्या, जो हमारा ये वाला था, राइट, किसी ने आपकी वेबसाइट पे देखी है और उसको यूट्यूब पे Remarketing करना चाहते हो, है ना, तो उसके लिए अगेन कहां जाओगे, ऑडियंस मैनेजर। और देखो यहाँ पे काफी ऑडियंसेस मैंने पहले बना रखी है, देखो ये बना रखी है मैंने, विजिटेड प्रोडक्ट टू पेज, है ना, ये पहले ऑडियंस बनाई हुई है। ये मैंने क्या कैसे बनाई है, ये बनाई है मैंने थ्रू गूगल एनालिटिक्स। मैंने गूगल एनालिटिक्स में ऑडियंस बनाई और वो यहाँ पे इंपोर्ट कर ली, ठीक है। आप google ads के थ्रू करना चाहते हो वो भी कर सकते हो, करो प्लस, यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है वेबसाइट विजिटर्स, यहाँ पे क्लिक करो और देखो ऑडियंस का नाम आ रहा है, है ना, तो नाम हम लिख देते हैं से विजिटेड कार्ट पेज, है ना। तो मैं उन लोगों को ऐड दिखाना चाहता हूं जिन्होंने मेरा कार्ट पेज विजिट किया है। अब आए विजिटर ऑफ अ पेज, देखो यहाँ पे बड़े सारे ऑप्शन है, आप यहाँ से कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। पहला क्या है, विजिटर ऑफ अ पेज, कि कोई मेरे पेज को विजिट किया किसी ने, राइट। देन ऑप्शन क्या है, visitor of a page who also visited another page, मतलब जो एक पेज तो गया ही प्लस उसके साथ एक और पेज देखा, मतलब दो पेज देखे जिस बंदे ने। अगला है visitor of a page who did not visit another page, मतलब जो एक पेज पे तो गया बट एक दूसरा पेज है उस पे नहीं गया, तो उसके लिए मैं ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकता हूं। Then visitor of a page during specific date, आप डेट वाइज भी कर सकते हो कि भैया इस दिन से इस दिन के बीच में जो भी मेरी वेबसाइट पे आया उसको मैं ऐड दिखाना चाहता हूं। बहुत ही simple. Visitor of a page with specific tag, अपने आपने वेबसाइट पे अपने आपने टैग लगाया है तो जब वो टैग फायर हो तो बस उसको आप ऐड दिखाना चाहते हो तो आप वो काम भी कर सकते हो।
तो मैं सिंपल ले लेता हूं विजिटर ऑफ अ पेज, है ना। अब देन यूआरएल है, कंटेन में रख देता हूं इसको और यहाँ पे कर देता हूं कार्ट। अब होगा क्या, कोई भी पेज है जिसके यूआरएल में कार्ट आ रहा होगा, कंटेन्स है क्योंकि, तो उसे मेरी ऐड दिखा दे दिखेगी, ठीक है। प्रीफिल ऑप्शन ले लोगे वही, प्रीफिल विद पास्ट थर्टी डेज, और, मेंबरशिप uh, ड्यूरेशन कितने दिन तक ये ऑडियंस रहे, तो पाँच सौ चालीस दिन, और डिस्क्रिप्शन लिख दो और ऑडियंस का नाम लिखा हुआ है विजिटेड कार्ट पेज, और यहाँ से कर दोगे सिंपल क्रिएट ऑडियंस, है ना। तो सपोज अब मैं इसे ऐड दिखाना चाहता हूं यूट्यूब एड से, Remarketing करना चाहता हूं, कैसे करोगे? बहुत ही सिंपल, प्लस करो, न्यू कैंपेन करो, create a campaign without a goal करो, यहाँ जाके वीडियो करो, और यहाँ से जो भी ऑब्जेक्टिव है ले सकते हो। नॉन स्किपेबल इंस्ट्रीम बनानी है तो दूसरा ले सकते हो, कस्टम वीडियो जो नॉर्मल हम बनाते हैं वो ले सकते हो, तो मैंने वो ले लिया। उसके बाद सिंपल जैसे ऐड बनाते हो वैसे ही बनाओगे, आओगे कहाँ, सीधे ऑडियंस के अंदर। जैसी ऑडियंस में आओगे आपको जाना है ब्राउज के अंदर, और ब्राउज के अंदर देखो एक ऑप्शन है दैट इज Remarketing. Remarketing में जाओगे, एक ऑप्शन है देखो वेबसाइट विजिटर, आप जाओगे वेबसाइट विजिटर पे और देखो अभी पेज बनाया था विजिटेड कार्ट पेज। तो अब ऐड किसको दिखेगी, इन लोगों को जिन्होंने कार्ट पेज विजिट किया है, है ना। बिल्कुल आसान, जिस जिसने आपका कार्ट पेज विजिट किया है उसको आपकी ऐड दिखेगी, ठीक है। ऐसे आप नॉर्मल कोई भी ऐड Remarketing की रन कर सकते हो। अब एक और चीज देखो, सपोज ये कैंपेन है मेरा, ठीक है। अब यहां मैं जाता हूं ऑडियंसेस पे, कैंपेन के अंदर आया, ऑडियंस के अंदर आया। अब मेरी ऐड किसको दिख रही है, इस ऑडियंस को। यहां पे देखो ऑप्शन है एक्सक्लूजन का, है ना। तो यहां से मैं उन लोगों को एक्सक्लूड कर सकता हूं जिसे मैं ऐड दिखाना नहीं चाहता, ठीक है। तो एक्सक्लूजन पे गए, ऑडियंस एक्सक्लूजन पे गए, और सपोज यहाँ पे एक ऑप्शन है ना विजिटेड कार्ट पेज, इसे मैंने सेलेक्ट कर लिया और इसको मैंने सेव कर दिया। तो अब क्या होगा, जो जो इस पेज पे विजिट किया होगा उसको मेरी ऐड नहीं दिखेगी। क्यों नहीं दिखेगी? क्योंकि मैंने क्या कर दिया, एक्सक्लूड, ठीक है। तो इतना इजी है यूट्यूब के ऊपर Remarketing एड रन करना, ठीक है। आप देख सकते हो बहुत ही ज्यादा सिंपल है, जस्ट जो स्टेप्स मैंने आपको बताए वो फॉलो करने हैं, ठीक है जी। Thank you so much for watching this lesson.